कुछ नया कंसेट मार्केट में लाना कोई बुरी बात है क्या मगर अगर वो नया कंसेट एक ऐसे फिल्ड में हो जिसका भविष उस फिल्ड के लीडर्स को भी नहीं पता फिर भी उसी फिल्ड में स्टार्ट अप करना आपके हिसाब से क्या माना जाए एक कमपनी का incorporation हुआ था 16 अप्रेल 2018 को कमपनी का address है पूने का और डिरेक्टरशिप में नाम है दो रेड़ीज का इस कमपनी की activities में लिस्टेड है Sale, Maintenance and Repair of Motorcycles and Related Parts and Accessories मतलब इस कमपनी का काम होगा Motorcycle Accessories और Related Parts बेचना और उनका रख रखाओ करना कमपनी का नाम है Evolve Motors Private Limited तो वो Unsure Future का field है भारत सरकार का mission 2030 जिसमें सरकार हमारे भारत को 100% electric vehicles का देश बनाना चाहती है Car manufacturers भी इसे काफी seriously ले रहे हैं और रोज रोज नई-नई electric vehicles की launching की खबरे हमारे कारों तक पहुँची जाती है टू-wheeler field भी इसे अचुता नहीं है Electric scooter companies तो भारत में दबाके थी Leading petrol टू-wheeler companies भी अपने electric scooters launch करी रही है Electric sports bikes भी आ रही है और electric performance bikes की भी खबरे हम सुन रहे है फिर मैंने इस field को Unsure Future का field कैसे बोला कहीं मैंने वीडियो के शुरू में गलत तो नहीं बोल दिया एक सवाल है आपसे आप इन चारों मेंसे किसकी launch पर ज़्यादा excited होंगे Honda Activa 6G, Suju की XS, TVS, Jupiter या कोई एक electric scooter आप या आपके कोई जानपचन वाले या आपके रिष्टेदार जब नया scooter खरीदने का प्लान करते हैं तो आप खुदी देखिए उन मेंसे कितने लोग electric scooter खरीद कर लाते हैं तो हुई ये एक Unsure Future की field खेर आप electric scooter लेते हैं या नहीं ये आपकी individual choice है मगर companies अपने electric scooters में भर भर के features दे रही है और उनके riding experience को भी बहुत बैतर करती जा रही है ऐसी खबर सुनने में आ रही है इवर्ब मोटर्स के एक premium electric scooter की launch की ध्यान दीजेगा ये scooter इस company का पहला product होगा और इनका target है अपने scooter को एक धांसू futuristic design देना और अपने customers को amaze कर देना खेर ऐसा तो हर एक startup चाहता है और promise करता है मगर मैं ये बात आज इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि इवर्ब अपने e-scooter में जो features देने को इच्छुक है वो e-scooter की दुनिया को बदल देगी कैसे इसमें आएगी सबसे powerful motor जो इसे 110 km per hour की top speed देगी इसमें आएंगी 5 घंटे में charge होने वाली rechargeable batteries बड़ा खुबसूरत colorful digital instrument panel जो दिखाएगा Google Maps, आपकी current location, गाड़ी की range बैटरी का status, error codes और ये features की list बहुत छोटी है इसके looks की बात करूँ तो जैसा आप teased images में देख सकते हैं इसे मिलता है एक sporty ultra modern look जो आज के youngsters को खूब भाएगा इस scooter को आपको RTO से register कराना पड़ेगा और इसमें आपको इस number plate भी मिलेगी जो इसे चोरी होने से थोड़ा सा safe बनाएगा सुनने में आ रहा है ये इस साल 2020 के लास्ता सड़कों पर आ जाएगा अभी ये prototype stage में है और आप इसे देख पाएंगे FAB Auto Expo में अभी इसकी prices की कोई official information नहीं है मगर हम उमीद कर रहे हैं कि ये luxurious premium lifestyle scooter launch होने के बाद compete करेगा बजाच चितक electric और अथर के जबरदस scooter से और ये price में भी premium segment में ही आएगा तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं क्या electric scooter अभी भी एक high risk business में आता है या भविश बदलने वाला है ये सवाल और इसका जवाब मैंने आप पर छोड़ा है क्योंकि आप और हम जब तक नहीं बदलेंगे भविश नहीं बदलेगा तो आज के इस energy भरे वीडियो में बस इतना ही आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजे और दोस्तों के साथ share कीजे और ऐसे धमाकेदार वीडियो देखने के लिए चनल को subscribe और bell icon को press कीजे मैं मिलता हूँ ऐसे ही एक और जबरदस वीडियो के साथ बहुत ही जल तब तक के लिए नमस्कार